पंचायती राज चुनाव में प्रदेश सरकार ने नई पंचायतों का गठन तो कर दिया, लेकिन अधिकतम नई पंचायतें अभी तक किसी भी सरकारी ऑनलाइन पोर्टल से नहीं जुड़ पाई हैं। ऑनलाइन पोर्टल से नहीं जुड़ने की वजह से इन नवगठित पंचायतों में विकास कार्य प्रभावित हो रहे हैं। यही हाल जिला कांगड़ा के नूरपुर विकास खंड का भी है। नूरपुर विकास खंड के तहत गठित की गई नई आठ पंचायतों को अभी तक लॉगिन आईडी उपलब्ध नहीं करवाई गई है। इस कारण मनरेगा, पंचायती राज, ग्राम स्वराज से जुड़े कार्य प्रभावित हो रहे हैं। वहीं अधिकतम पंचायतों में विकास कार्यों के लिए टेंडर भी आमंत्रित किए जा रहे हैं, लेकिन नवगठित पंचायतों में ऐसी कोई भी गतिविधि नहीं हो रही है। उल्लेखनीय है कि प्रदेश की सभी पंचायतें ऑनलाइन वेब पोर्टल से जुड़ी हैं और इन सभी पंचायतों को लॉगिन आईडी उपलब्ध करवाई गई है। इन ऑनलाइन पोर्टल के जरिए ही पंचायतों में विकास कार्य व अन्य कार्यों को लेकर जानकारी दी जाती है। मौजूदा समय में इन ऑनलाइन पोर्टल पर केवल पुरानी पंचायतों की ही जानकारी मौजूद है, जबकि नई पंचायतों का कोई भी ब्यौरा इसमें शामिल नहीं है। खंड विकास अधिकारी नूरपुर डॉक्टर रोहित शर्मा ने बताया कि प्रदेश में काफी लंबे समय के बाद नई पंचायतों का गठन किया गया है। उन्होंने बताया कि वर्तमान में जितने भी ऑनलाइन सिस्टम चल रहे हैं, चाहे वह मनरेगा, पंचायती राज या फिर ग्राम स्वराज का पोर्टल हो, इनमें वर्तमान में पुरानी पंचायतों की सूची ही उपलब्ध है। उन्होंने बताया कि जो भी डाटा एंट्री वर्तमान में हो रही है, वह पिछली पंचायतों के लॉगिन से की जा रही है। उन्होंने कहा कि जैसे ही नए वित्त वर्ष में सरकार नोटिफिकेशन जारी करेगी, वैसे ही पंचायतों को लॉगिन आईडी उपलब्ध करवा दी जाएगी।
क्योंकि नई पंचायतों का गठन काफ़ी समय बाद हुआ है और वर्तमान में जितने भी हमारे ऑनलाइन जो सिस्टम्स चल रहे हैं, चाहे नरेगा का हो, चाहे पंचायती राज का हो, ग्राम स्वराज जो पोर्टल होता है, तो हर पोर्टल पे अभी जो फिलहाल में है, जो पिछली पंचायतें हैं उन्हीं की ही सूची उपलब्ध है। तो जो भी डाटा एंट्री वर्तमान में हो रही है वो पिछली ही पंचायतों के लॉगिन से हो रही है। तो जो नई पंचायतें भी बनी हैं उनका इंक्लूजन उसी लॉगिन में है। गवर्नमेंट का जो है, जैसे ही अपडेशन होगी नए फाइनेंशियल ईयर में अप्रैल से के बाद, उसके बाद जो नई पंचायतें हैं उनकी अलग से लॉगिन आईडी जनरेट की जाएगी और उसके बाद जो अपडेशन ऑफ डिफरेंट जो वर्क्स हैं हमारे या डिफरेंट जो डिपार्टमेंटल स्कीम्स हैं उनके जो पोर्टल हैं, तब उस पर रिफ्लेक्ट होगी नई पंचायतें। वर्तमान के लिए जो भी हमारे इस टाइप के सिस्टम चल रहे हैं वो पुरानी ही पंचायतों के लॉगिन से चल रहे हैं और पुरानी ही पंचायत जो है वो उसमें सक्षम है अभी कोई भी कार्य करने में।